बैक पैकिंग और सोलो ट्रिप आत्मा को जग जोर देने वाले होते हैं और इन्हें जीवन में कम से कम एक बार जरूर करना चाहिए। खेर एक बार आपके बाकी के जीवन का पहला दिन होगा। एकल यात्रा हैं मुक्तिदायक होती हैं और यह तब और भी बहतर होता है जब चुनी गई जगहें उस भावना का अभवान करती हैं। आप पूरे पश्चिमी यूरोप में बैक पैक कर सकते हैं या आप दक्षिन, एशियाई या आस्ट्रेलियाई समुद्र में डाइविंग अभियान पर जा सकते हैं। जो भी हो, आनंद और खुशी की भावना बेजोड होगी और आपके जीवन के सबसे अच्छे अनुभवों में से एक होगी। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आपकी पहली एकल यात्रा अच्छी हो। यहाँ सर्वश्रिष्ट एकल यात्रा स्थलों की सूची दी गई है। अपने आपको एक दावत दे और एकल यात्राओं के लिए सर्वोत्तम देशों को अपनी इंद्रियों को उचा करने दे। एकल यात्रा के लिए सबसे सुरक्षित और सर्वोत तम तेशों में से एक इंगलांड होना चाहिए अभिजात वर्ग और पैन के की सर्वोत क्रिष्ट भूमी आपको एक याद्गार यात्रा प्रदान करेगी अंडर्ग्रांड पब में जाएं और पारम पर एक ब्लाक टैक्सी के अपकी सेर करें संधीत प्रेमियों के लिए कॉर्णवाल के समुद्र कटव से लेकर बार्क रॉल तक यह जगह आपको उत्साह का एहसास देगी जो आपके दिल में लंबे समय तक रहेगी नमबर नौ थाइलेंड थाइलेंड एक बैक पैकर का स्वर्ग है वर शायद यही बात अब तक दुनिया जानती है बैंकोग की नाइट लाइफ से लेकर कुम समुई के हिप्पी वाइप्स तक देश सचमुच अकेले यात्रियों के लिए मजेदार गतिविधियों से भर हुआ है थाइलेंड के भीतर यात्रा करने के लिए सही स्थानों का चयन करते समय आपको सावधान रहने की आवश्यक्ता है लेकिन कुल मिलाकर यह स्थान निश्चित रूप से घूमने के लिए सबसे अच्छे एकल यात्रा स्थलों में से एक है कुछ रूमांस के लिए इटली जाएं भोजन के साथ रूमांस भी अपने शरीर को वहदे जो वहद चाहता है कार्व प्रमांड की यात्रा जिसे इटली ने खुबसूर्ती से क्यूरेट किया है इसके अलावा इतालवी भोजन को दुनिया भर में सबसे अच्छे व्यांजन के रूप में मानने ता प्राप्त है जब आप डसकन धूप में सोखे और नेपल्स वाइन्याड से कुछ प्यारी शराब की चुसकी ले तो उस चीजी कार्ड का आनंद ने जो देश आपको देना है अपने आपको लाड़ प्यार करे और अपनी जीब को भोधन स्वर्ग की यात्रा करने दे दक्षिणी गोलार्द का प्रमणिये देश आस्ट्रेलिया एक ऐसी भूमी है जो सभी सही कारणों से विभिन प्रकार के पर्रेट को और एकल यात्रियों को आकरशित करती है यह तुटीहीन बैक पैकिंग और काउच सर्फिंग द्रश्य हो या अविश्वस निये खिचाव जो यूँवा एकल यात्रियों को देटा है देशनिष्टित रूप से एक यात्रा के लायक है इसके अलावा उस जगह के महासागरों में कौन नहीं जाना चाहेगा जहां क्रिस टेमसवत बड़े हुए थे नमबर 6 स्पेन शुक्र आरोही जैसा है यह निस संदे असाधार अड़रूप से अच्छे दिखने वाले लोगों के साथ सबसे खूसूरत जगहों में से एक है आप तो सभी यात्रा आवश्यक्ताओं को फूरा करने के लिए पूरी जगह में एक प्यारा खिजाब है समुद्रतट पर जाना चाहते हैं आगे बड़ों और सोकोरों और होगाटा समुद्रतटों की जाच करें कुछ बिरासत स्थलों की यात्रा करना चाहते हैं स्पेन के पास बहुत कुछ है भव्य मूर्तियों और होजेग दिवारों के साथ आकरशक वास्तुकला उतनी ही फैसी है जितनी इसे मिल सकती है जब आप अकेले यात्रा के लिए इस देश में जाएंगे तो आप देखेंगे प्रसित मौलिन रूज में एक शो को देखने की कलपना करे या लौबर म्यूजियम के बीच में खोया हुआ महसूस करे दुनिया के प्यार और फैशन की राजधानी में तलाशने के लिए और भी बहुत कुछ है यहां की संस्कृती और शेहरों में आप पूरी तरह से खो जाएंगे अकेले यात्रियों के घूमने के लिए यह एक रमणी इस्थान होगा नमबर चार जापान वहां एक कारण है कि जापान के टोक्यों को दुनिया का सबसे अधिक अबादी वाला शेहर माना जाता है जगा की उर्जा चाहे वह पौश गिंजा पडोस हो या शांत सेंस जी मंदिर या प्रचुर मात्रा में रेमन डेनर, ग्लामर्स, शेहर की पेशकश की जाने वाली चीजों के समूर से आपका पूरी तरह से मनोरंजन होगा यह निस संदे दुनिया के सर्वश्रेष्ट एकल यात्रा स्थलों में से एक है टोक्यों से आगे क्योटो या नारा या उसाका तक जाए जापान का आकरशड और शेहली आपको अचम्बित करती रहेगी यदि आप पहली बार अकेले यात्रा कर रहे हैं तो नीदरलेंड निश्चित रूप से अकेले घूमने के लिए सबसे सुरक्षित स्थानों में से एक है विश्व प्रसिद्व संग्रहालयों से लेकर भूमिगत पार्टी एत रिश्यों से लेकर नहरों के नीचे आइस सेटिंग तक पूरी सेटिंग काफी आकरशड लगती है है ना अपने आपको एक बाइक बुक करना सुनिश्चित करें एक अच्छा छात्रावास का कमरा प्राप्त करें और बाइक पर शहरों का पता लगाएं नमबर दो जर्मनी यदि आप बीर के शौकीन है तो जर्मनी आपके लिए सही जगा है म्यूनिक में को कट्र पेस्ट सच मुझ एक ऐसा त्युहार है जिसे आप कभी नहीं भूलेंगे मज़ेदार भीर और बीर की शौकी शौकी नई दोस्ती और यात्रा के साथ ही में बदल जाएगी क्योंकि कई एकल यात्री वर्ष के इस समय के दोरान जर्मनी जाने का विकल्प चुनते हैं यह उलेख करने के लिए नहीं की कैफे, रिस्टोरेंट, संग्रहाले और महल कितने सुन्दर हैं जिन्हें आप अपने प्रवास के दोरान देख सकते हैं दुनिया में सबसे सुरक्षित एकल गंतव्यों में से एक के रूप में जाना जाता है न्यूजीलैंड पैकपैकर्स के लिए एक उभरता हुआ स्वर्ग है अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद है तो सब सप्राइब करना न भूले